हलो फ्रेंज वेलकम टू मैं चैनल तो फ्रेंज आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही इजी सिंपिल बज़िट फ्रेंडली कॉलकाता स्टाइल अंड़ा दम बिरियानी और हम सभी को पता है कि कॉलकाता की बिरियानी बहुत ही टेस्टी और एरोमा की फ चलिए अब हम एरोमा बना लेते हैं यहां पर मैंने टू टेबिल स्पून दूध लिया है उसी के साथ एक चुटकी केसर वाला रंग एड़ कर देते हैं और साथी में तीन से चार बूंत हम यहां पर मीठा आतर एड़ करते हैं तो इसी से ही कोलकाता की बिरियानी में बहु कुशाब करें और साथी में डाल देते हैं चार अंडा आप यहां पे अपने हेसाब से आलू और अंडा ले सकते हैं तो चलिए अब हम इसे धख देते हैं और दो सीटी अने तक इसे बॉय खार लेते है इससे ज़्यदा सीटी न लगाए नहीं तो आलू आर अंडा बहूत रची और एक च्ट्षाइ चमच शाजीरा इसके साथ हम डाल देते हैं टू टेबल स्पून नमक ताके हमारे बिर्यानी के राइस में नमक की स्वाद आ जाए साथ में डाल देते हैं टू टेबल स्पून कुछिंग और यानि की रिफाइन ऑई अब हम इसे ढग देते हैं और boiling आने तक इंतिजार करते हैं तो ये देखिए पानी में boiling आ गया है अब हम इसमें डाल देते हैं वन टीस्पून केवरा एसेंस और साथ हमें जो राइस हमने सोप करके रख दिया था 20 मिनिट के लिए उसे भी डाल देते हैं तो हलके हातों से राइस को एक बर अच्छे से स्टेर कर लेते हैं तो चार से पाच मिनिट लेगा राइस को 70-80% कुक होने में तो राइस में boiling आ गया है अब इसमें डाल देते हैं एक lemon का juice तो चार मिनिट हो गया है तो ये देखिए हमारी मोची से विन के लिएंड कितना लंबा तो अगर पाराइस को सोब करके रखते हैं तब हैस्ट के लेंध इतना लंबा होता है तो क sóndभिए तो ये देखिए कि छिलका भी उतार लिया है अब अंडे में चीरा लगा देते हैं अब हम only डाल देते हैं और साथ ही तो आप हम इसे थौरा सा शेक कर लेते हैं और हल्दी और रेट चिली पाउडर को हम अंडे में कोट कर लेते हैं इससे अंडे में बहुती बरिया कलर आ जाएगा तो चलिए हम आलू को भी हल्दी पाउडर और रेट चिली पाउडर से कोट कर लेते हैं सिम इसी तरह तो ये देखिया आलू कोट हो चुका है तो चलिए अब हम तील गरम कर लेते हैं कराई पे डाल देते हैं हाफ कप कुकिंग ओईल यहाँ पे हमें थुरा जादा तेल की जरुवत है तो तील को अभी गरम होने देते हैं तेल गरम हो चुका है तो अब हम इसमें डाल देते हैं म आलू को भी हम लाइट गोल्डन कलर होने तक फ्राइ कर लेंगे अंडा यहाँ पे फ्राइ हो चुका है तो चलिए अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं आलू को फ्राइ करने से आलू खाने में बहुत ही टेश्टी लगता है इसे तेल पे डाल देते हैं एक तेज पत्ता दो चुटे दार्चिनी की टुकरा दो चुटे इलाइची और दो से दिन लॉंग तो तेल अल्रडी गरम है फ्लेम को मीडियम पे रखें और इसे 10 सिगंड के लिए सौते कर लें अब हम इसमें डाल देते हैं स्लाइस किया हुआ तो यहां पर मैंने 3 मीडियम साइज की प्याज लिया है तो फ्लेम को अभी हम मीडियम टू हाइप रख देते हैं और पीयाज को गोल्डन ब्राउन कलर होने तक फ्राइ कर लेते हैं यह देखे प्लेम को एक्दम लोग पे रखे और थोरा सा फ्राइच प्याज को अभा दो कemiंग देटे ऑपांगे जो की बिरियानी को ऐसेंबल करने के टाइम पर हमें इस्तमाल करना है अब इसमें डाल देते हैं देर ऊध्रकलेशिंग का पेस्ट flams तो मीडियम फ्लेम में एक मिनीट के लिए हम इसे भून लेते हैं ताके अद्रक्लेसिन का कच्चापन चला जाये अब हम इसमें डाल देते हैं 1 टीस्पून कश्मिरी रेच चिली पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून जीरा पाउडर, 3-4 हरी मिंच और चौप किया हुआ टमाटर तो यहां पे 2 मीडियम सेच की टमाटर है तो फ्लेम को एकदम लोग पे रखें नहीं तो म मिक्स कर लेते हैं और एक से दो मिनिट के लिए इसे भून लेते हैं अब हम इसमें हाफ काप पानी एड़ कर देते हैं ताके हमारी मसाला जलेना और फ्लेम को मीडियम पे करके इसे हम अच्छे से भून लेते हैं साथ हमें डाल देते हैं 1 टीस्पून नमक मेरी टेस्ट के ह साथ से इसे एक बर अच्छे से मीक्स कर देते हैं जरुद परे तो आप इसमें फिर से थोड़ा सा पानी एड़ कर सकते हैं तो मैंने यहां पर फिर से थोड़ा सा पानी एड़ किया है अब हम इसे ढग देते हैं और पाच मिनिट के लिए मीडियम फ्लेम में कुक कर लेते हैं पाच मनिट हो गिया है तो ये देखिए हमारी ग्रेवी अच्छे से भुन चुका है टमाटर भी सौफ्ट हो चुका है और ग्रेवी में से ओयल भी सेपरेट हो चुका है अब इसमें डाल देते हैं 100 ग्राम दही तो फ्लेम को एकदम लो पे रखे और दही को ग्रेवी के साथ अच्छे से मीक्स करें फ्लेम को मीडियाम या तो हाइप ना रखे नहीं तो दही को सकता है तो लो फ्लेम पे अभी हम इसे 5 मिनित के लिए खुग कर लेते हैं जब तक कि दही का पूरा मोईस्टर निकल नहीं जाता है और दही की पानी पुरी तरह से ड्राइन नहीं हो जाता तो यह देखिए देही का पूरा मॉइस्टर खतम हो चुका है और ग्रेवी भी बहुत ही बढ़िया तरीके से भून चिकी है और भी सेपरेट हो चुका है तो यहां पे जो एक्स्ट्रा ओयल है अब हम इसे निकाल लेते हैं ताके बाद में हम इसे बिर्यानी में इस्तमाल कर स है अब इसमें एक काप पानी डाल देते हैं क्योंकि बिर्यानी के लिए हमें यहां पे ग्रेवी की ज़रुत है इसे अच्छे से मीक्स कर लेते हैं अब इसमें डाल देते हैं अच्छे से मीक्स कर लेते हैं और साथी में डाल देते हैं फ्राइक किया हुआ आलू को तो चलिए अब इसे डग देते हैं और 5 मिनित के लिए मीडियम व्लेम में कूक कर लेते हैं तो यह देखिए हमारी अंडा ग्रेवी कितना बढ़िया लग रहा है दिखने में तो एक बर अच्छे से स्टेर कर लेते हैं तो चलिए अब हम पिरियानी को एसेंबल कर देते हैं अब इस्मे डाल देते हैं त्यूंु यह त्री टीश्पून बिरियानी अरोमा डाल दे अब उपर से फ्राई के हाऊवा प्याज अब एक तु चलिए अब हम इसे कर देते हैं तेक पेपर फोयल के मदद से हम इसे कर देते हैं तो अब हम इसे 5 मिनिट के लिए high flame पे दम पे रख देते हैं 5 मिनिट हो गया है तो अब हम कराई के नीचे एकतवा रख देते हैं और low flame पे 15 मिनिट के लिए दम पे रख देते हैं 15 मिनिट हो गया है तो flame को switch off कर देते हैं पर अब हम इसे नहीं खोलेंगे, दस मिनिट के बाद हम इसे खोलेंगे, तो दस मिनिट हो गया है, बिरियानी भी सेट हो चुका ही, तो चलिए अब हम इसे खोल लेते हैं, तो ये देखिए फ्रेंज हमारे बिरियानी में बहुत ही अच्छे से दम लग चुका है, और तोमेख लंबी है मेरी और बिर्यानी भी बहुती घिलीectनी है और ये नी बहुत puisqu बना है और आरोमा की फ्लेवर से भरफूर है तो देखे ऐख और करेंट और आप देह सकते हैं जबर एक एक लिए प्रहाएंजित्र चॉह तो तो फ्रेंज इस रेसिपी को आप अपने घर पे जरूर ट्राइ करें और मुझे कॉमेंट करें के आपको मेरी ये कोलकाता स्टाइल अंड़ा दम बिर्यानी कैसा लगा है तो मैं बहुत ही जल्दी ऐसे ही दमदार रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से मिलती हूँ तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें मेरी वीडियो को देखते रहें और मेरी रेसिपी को इंज्वाइ करते रहें अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइट कर दीजिए मेरे चैनल में अगर आप नए है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताके इस रेसिपी को हर कोई इंज्वाइ कर सेके और हां फ्रेंस बेल आइक्यों को क्लिक करन बिल्कुल भी ना भूले ताकि मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगते पॉस्त रहें